आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत है DINDORI ZILE KI CHITTHI। आलेख लक्ष्मी नारायण अवधिया, वाचन स्वर रत्नेश सोनी। DINDORI जिले के लिए यह महीना मिला जुला रहा। जिले में तेज गर्मी ने दस्तक दे दी है। अभी तक अधिकतम 40 डिग्री तक तापमान पहुंच गया है। वहीं पिछले दिनों हुई बारिश ने थोड़ी राहत दी है। गर्मी की छुट्टियों में बच्चों को खेल विधाओं के प्रशिक्षण के लिए खेल एवं युवक कल्याण विभाग ने जिला मुख्यालय के कलेक्ट्रेट खेल मैदान में निःशुल्क प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया है। यहाँ बड़ी संख्या में बच्चे पहुंच रहे हैं। जिला मुख्यालय के दीदी कैफे में भी नृत्य विधाओं का प्रशिक्षण दिया जा रहा है। पिछले दिनों डिंडोरी जिले में लोकसभा चुनाव शांतिपूर्ण ढंग से संपन्न हुए। जिले में दो विधानसभा डिंडोरी व शाहपुरा आती हैं। डिंडोरी जिला मंडला लोकसभा के अंतर्गत आता है, जहां प्रथम चरण में चुनाव संपन्न हुए। उन्नीस अप्रैल को संपन्न हुए चुनाव में मतदाताओं ने मंडला लोकसभा के लिए अपने मताधिकार का प्रयोग किया। यहां से भाजपा प्रत्याशी फग्गन सिंह कुलस्ते हैं, जबकि कांग्रेस ने ओमकार सिंह मरकाम को मैदान में उतारा है। प्रदेश में कक्षा पांचवीं में डिंडोरी जिला अंठानवे दशमलव पांच शून्य प्रतिशत प्राप्त कर द्वितीय स्थान पर रहा। कक्षा आठवीं में जिला चौरानवे दशमलव सात नौ प्रतिशत प्राप्त कर सातवें स्थान पर रहा। जिले से कक्षा बारहवीं के परीक्षा परिणाम में जिले से शासकीय कन्या हायर सेकेंडरी स्कूल समनापुर में अध्ययनरत छात्रा नंदनी मलगाम पिता चिल्लू सिंह ने ललित कला एवं गृह विज्ञान समूह में पूरे प्रदेश में प्रथम स्थान प्राप्त किया है। उन्होंने तिरानवे प्रतिशत अंक हासिल किए हैं। जिले का हाई स्कूल प्रतिशत अट्ठावन दशमलव एक चार है, जो कि राज्य के अट्ठावन दशमलव एक से शून्य दशमलव चार प्रतिशत अधिक है। वहीं हायर सेकेंडरी स्कूल परीक्षा परिणाम प्रतिशत साठ दशमलव तीन चार, जो कि राज्य के चौसठ दशमलव चार आठ से चार प्रतिशत कम है। कलेक्टर ने पेयजल आपूर्ति और पेयजल व्यवस्था के संबंध में समीक्षा बैठक का आयोजन किया। उन्होंने कहा कि जल आपूर्ति के मुद्दों को त्वरित निपटान करें। 25 मई को डिंडोरी का स्थापना दिवस मनाया जाएगा। कलेक्टर विकास मिश्रा ने जिले के 26वें स्थापना दिवस की तैयारियों के संबंध में अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिए हैं। 26 मई को ग्राम चाड़ा में स्वास्थ्य कैंप आयोजित किया जाएगा, जिसमें अरविंदो महाविद्यालय इंदौर की 45 सदस्यीय टीम लोगों को स्वास्थ्य सेवाएं मुहैया कराएगी। 27 मई को डिंडोरी के स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में ही उत्कृष्ट विद्यालय में वन मेला का आयोजन किया जाएगा। डिंडोरी जिले के दूरस्थ क्षेत्रों में रेवा स्वास्थ्य कैंप के माध्यम से बांटी जा रही दादी की पोटली कुपोषण की जंग में वरदान साबित हो रही है। जिला प्रशासन द्वारा प्रत्येक शनिवार को आयोजित किए जाने वाले रेवा स्वास्थ्य कैंपों के सकारात्मक परिणाम अब नजर आने लगे हैं। महिला बाल विकास विभाग द्वारा घर घर जाकर सर्वप्रथम कुपोषित बच्चों को चिन्हित किया गया, जिससे प्रत्येक बच्चे की निगरानी करना आसान हो गया। 190 बच्चे अब सामान्य श्रेणी में आ गए हैं। वहीं शेष 31 गंभीर कुपोषित बच्चों में सुधार जारी है। इसी क्रम में दो सौ इकसठ कुपोषित बच्चों को चिन्हित कर जिला प्रशासन के अधिकारियों ने गोद लिया है। कुपोषण के तीन मुख्य कारण अस्वच्छता, पोषक तत्वों का अभाव और रोग प्रतिरोधात्मक क्षमता का कम होना है। इन कारणों पर वार करते हुए दादी की पोटली दवाइयां, पोषण अनाज और स्वच्छता किट प्रदान करता है। दवाइयों में सीतोपलादी चूर्ण, सुपुष्टि चूर्ण, वासकास सिरप रोगों के प्रति रोधात्मक क्षमता बढ़ाने में उपयोगी है। वहीं मूंगफली, फूटा चना, गुड़ जैसे पोषक खाद्य द्वारा बच्चों को पोषण युक्त भोजन मिल रहा है। कुपोषण का सबसे प्रमुख कारण स्वच्छता है, इसलिए किट में रुमाल, टूथब्रश, नील कटर, वैसलीन आदि स्वच्छता बढ़ाने के लिए दी जा रही है। शनिवार को आयोजित होने वाले रेवा स्वास्थ्य कैंपों में दादी की पोटली सभी चिन्हित कुपोषित बच्चों को प्रदान किया जाएगा। संभाग आयुक्त अभय वर्मा ने महिला एवं बाल विकास विभाग, स्वास्थ्य विभाग एवं आयुष विभाग के संयुक्त प्रयासों से संचालित किया जा रहे रेवा कैंप की सराहना की। रेवा कैंप के माध्यम से कुपोषित बच्चों की जांच, किशोरी बालिकाओं की जांच, गर्भवती एवं धात्री महिलाओं की जांच के बाद उनको दिए जा रहे पोषण आहार एवं परामर्श कुपोषण का स्तर कम हुआ है। कलेक्टर विकास मिश्रा ने कलेक्ट्रेट सभाकक्ष में कृषि विभाग की बैठक आयोजित की, जिसमें कृषि विभाग के अंतर्गत संचालित योजनाओं के बारे में विस्तृत चर्चा की, जिसमें कृषि उप संचालक अधिकारी ने कृषि विभाग के अंतर्गत योजना के बारे में चर्चा करते हुए बताया कि जिले में नवीन तकनीक के कृषि यंत्रों के प्रोत्साहन हेतु सभी प्रकार के कृषि यंत्रों एवं सिंचाई उपकरणों पर अनुदान का लाभ ई कृषि यंत्र अनुदान पोर्टल के माध्यम से प्राप्त किया जाता है। कलेक्टर विकास मिश्रा ने बाढ़ आपदा एवं नियंत्रण के संबंध में मानसून आगमन के पूर्व तैयारियों के संबंध में 27 मई 2024 को बैठक का आयोजन किया है, जिसमें जिला स्तर पर बाढ़ एवं अतिवृष्टि की स्थिति में संभावित आपदा से निपटने हेतु विभिन्न विभागों द्वारा बाढ़ पूर्व तैयारियों की कार्ययोजना तैयार कर कार्यवाही की जाना है। इसी के साथ जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।